तो स्वागर दोस्तो मैं हूँ आपके साथ आरकेडग निकल जिया दोस्तो इस रड़म बताऊंगा आपके इस प्रकार से अपने किसी भी एंड्रेड़स में कोई भी गेम खेलते दोस्तो उसके जो परफॉर्मेंस से उसको आप ओर क्लॉक कर सकते हैं चाहिए दोस्तो आप ब परफॉर्मेंस ओवर क्लॉक वाली मौडूल को फ्लैस करा रहा है तो आप भी दोस्तो बहुत हैसानी से इस मौडूल को फ्लैस करा के अपने किसी भी गेम की परफॉर्मेंस को ओवर क्लॉक कर सकते हैं तो सबसे बले दोस्तो मैंने आपको डिस्किप सड़ बाड में लिंक दीर एडिया वहाँ पर से जाकर आपको वो script file download कर लीनी है script file download करने के बाद दोस्तों इसको आपको करा लेना है Z archiver application से open जी हैं दोस्तों आपको कुछ इस प्रकार से module file देखने को मिल जाएगी इस file को दोस्तों simply से आपको कर देना है यहाँ पर से एक extract की option देहने को मिल जाएगा है दोस्तों Extract परенко करने करने के दिन दोस्तों आपको वूपर में Divideeस टोरिज पर चाले आना के बात दोस्तों आपको प्लस का स्विमबल देखने को मिल जाएगा प्लस के स्विमबल पर आपको new folder पर Pen Outrage तो पाइब tobोड Kelly करने के बाद दोस्तों यह आप रसे आपको नेसा फोल्डर क्रिएट कर लेना है लिए टोफिर अम्ट्री कर करके आपको फोल्डर क्रिएट कर लेना है इस फोल्डर में डोस्तो फाइल को यह पूल टरी ना है पेस्ट जैसे आप अब उस icon पर click करेंगे आपका जो file है दोस्तो simply say extract हो जाएगा then दोस्तो कुछ इस प्रकार से आपको file देखने को मिल जाएगी mtmg performance version 2.sh की file अब आपको क्या कर लेना दोस्तो simply say अपड़ाइस की जो settings होती दोस्तो system settings उसको आपको कर लेना है यहाँ पर से open open करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको चलियाना है अपने about phone फोन को दोस्तों में कर लेता हूँ open open करने के बाद build number भी दोस्तों आपको कर लेना seven time प्रेस seven time आप जैसी प्रेस करेंगे दोस्तों आपके डिलास में जो आपको कर लेना है ऑपन करने के बाद दोस्तों कुछ इस पर गार से अगर आपका यह disabled रहेगा इसको कुछ से एनबल कर लेना है एनबल करने के बाद दोस्तों यहाँ पर से system settings से हो चुका आपका काम complete अब आपका काम आता है दोस्तों आपका जो mt manager application जो आपको मैं description मान पर प्रोवाइट करा दूंगा दोस्तों वहाँ पर से आप empty manager application को download and install कर सकते हैं इन install करने के बाद दोस्तों कोच इस प्रकार से आपको empty manager application देखने को मिल जाएगा इस application को दोस्तों आपको कर लेना है simply say open open करने के बाद दोस्तों read and agree पर आपको कर देना है क्लिक आप जैसी करेंगे दोस्तों आपका empty manager application successfully हो जाएगा open अब दोस्तों आपको right hand side पे folder देखने को मिल जाएगा अब दोस्तों आपने जो MTM करके नया सब folder create के रहा था अपने device दोस्तों आपको कर देना है open open करने के बाद अगयन इस फोल्डर को ओपन करने के बाद आपको देखने को मिल जाएगा दोस्तों वर्जन डू.sh की file जिया दोस्तों sh की file को आपको कर देना है simply say execute execute पे आप जैसी क्लिक करेंगे उसका package name आपको type करना है type आप कहां से करेंगे दोस्तों आपको simply say android folder पे चले आना है media पे चले आना है या फिर data पे चले आना है दोस्तों data पे आने के बाद दोस्तों जिस भी आप game को ओर clock करना चाहते है उसका package name दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पर से आपको मैं by example दिखा देता है दोस्तों मैं इस application को overclock करना चाहता तो simply say मैं उसको rename पे click करूँगा rename पे click करने बाद दोस्तों मेरे को उसका package name देखने को मिल जाएगा com.fromfront.vlog करके इस package name को simply say मैं आपर कर देता हूँ type जी यहाँ दोस्तों जैसी आप उस package name को कुछ इस प्रकार से type करेंगे आपका जो यह game है दोस्तों जो भी game आप overclock करना चाहते हैं उसको simply say enter करेंगे देन दोस्तों one one आपको again जितनी बार बास दोस्तों आपको यहाँ पर command बगता है one one करके इंटर करते ही जाना है इंटरप जैसी करेंगे दोस्तों आपका जो game है दोस्तों जिस भी game को आपने आप टाइप किया तो जिस भी game का package नहीं है आप टाइप किया था दोस्तों उसको बहुत ही असानी से ओवर clock कर पाएंगी तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों बहुत ही असानी से इस method से आप सब्सक्राइब वीडियो के लाग के ना बिल के ना भूले धन्यवाद थैंक्स फॉर वाचिंग